स्वागत है aarybhatta Pathshala पर। आज के इस वीडियो में हम समांतर श्रेणी गणित कक्षा 10 के प्रश्नावली 5 को पढ़ेंगे। इसके कुछ बेसिक्स कॉन्सेप्ट जो है वो हम जानेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले समांतर श्रेणी का आपको एक उदाहरण बता देते हैं कि ये जो सीढ़ी है ये एक समांतर श्रेणी का उदाहरण है, क्योंकि इन सीढ़ियों में प्रत्येक में समान अंतर है और इसी समान अंतर से ये एक के बाद अगली सीढ़ी बनती जा रही है। तो एक समान अंतर के अंदर एक श्रेणी बनती है, वो होती है समांतर श्रेणी। ठीक है, यहाँ पर समांतर श्रेणी के कुछ उदाहरण दिए गए हैं। तो यहाँ पर समांतर श्रेणी के उदाहरणों में इनमें देखते हैं किस प्रकार से ये समांतर श्रेणियाँ हैं। पहली समांतर श्रेणी दी गई है एक, दो, तीन और चार। तो इन दोनों के मध्य कितना अंतर है? एक का अंतर है। इन दोनों में एक का अंतर है और इन दोनों में एक का अंतर है। प्रत्येक में प्लस वन हो रहा है, तो इनका अंतर तीनों का क्या है? समान है। तो इस प्रकार से ये श्रेणी जो है समांतर श्रेणी है। ठीक है, उसी प्रकार से ये जो दूसरे नंबर पे समांतर श्रेणी दी गई है ये है सौ, सत्तर, चालीस और दस। यहाँ सौ उसके बाद में सत्तर है, तो सौ में से यहाँ पर तीस कम हो रहे हैं, फिर सत्तर में से तीस कम हो रहे हैं तो चालीस, और चालीस में से तीस कम हो रहे हैं, माइनस हो रहे हैं तो दस। उसी तरह आगे भी हम इस श्रेणी को बना सकते हैं। उसके बाद में है माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक और जीरो। यहाँ पर क्या है? यहाँ पर प्लस वन का अंतर है इन दोनों के मध्य। यहाँ पर भी प्लस वन हो रहा है और फिर प्लस वन हो रहा है, फिर आगे भी इसी तरह से हम इनमें प्लस वन करके समांतर श्रेणी को आगे बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये जो श्रेणी है इसमें प्रत्येक पद तीन तीन है, तो इनके अंदर अंतर जो है जीरो का है। उसी प्रकार यहाँ पर ये दशमलव में समांतर श्रेणी दी गई है, तो इनमें भी जो सार्व अंतर होता है वो समान होता है। और सूची की प्रत्येक संख्या क्या है? एक पद कहलाता है। प्रत्येक संख्या क्या कहलाती है? एक पद कहलाती है। ठीक है, समांतर श्रेणी में क्या होता है कि एक निश्चित संख्या जोड़कर प्राप्त किया जाता है, उसे प्रत्येक पद में एक निश्चित संख्या जोड़ी जाती है और उससे जोड़कर ऐसी संख्याओं की ऐसी सूची को ये कहा जाता है कि वे क्या है, एक समांतर श्रेणी बना रहे हैं। एक समांतर श्रेणी संख्याओं की एक ऐसी सूची है जिसमें प्रत्येक पद पहले पद के अतिरिक्त, पहले पहला पद है, यहाँ पर पहला पद जैसे यह है एक है, पहले पद के अतिरिक्त अपने पद में एक निश्चित संख्या जोड़ने पर प्राप्त होता है। ये निश्चित संख्या क्या होती है? सार्वंतर, जिसको कहते हैं डी, सार्वंतर।
सार्वंतर ये निश्चित संख्या जोड़ी जाती है प्रत्येक पद में, ये क्या होती है? सार्वंतर होती है। और ये सार्वंतर धनात्मक, ऋणात्मक या शून्य हो सकता है। सार्वंतर क्या हो सकता है? धनात्मक भी हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है और शून्य भी हो सकता है, ठीक है। धनात्मक, ऋणात्मक और शून्य तीनों ही रूप में हो सकता है सार्वंतर जो है। उसके बाद में समांतर श्रेणी के रूप को जानेंगे, समांतर श्रेणी के रूप के बारे में जानेंगे। तो एक समांतर श्रेणी है, पहले पद को ए वन कहेंगे, पहले पद को ए वन, दूसरे पद को ए टू, तीसरे पद को ए थ्री, इसी तरह ए एन। तो ए एन क्या है? यह है अंतिम पद। ए एन क्या है? अंतिम पद होता है, ठीक है। तो इसी तरह हम आगे इन पदों को बढ़ा सकते हैं। उसके बाद में इसमें जो सार्वंतर निकालते हैं वो कैसे निकालते हैं? सार्वंतर जो डी है वो निकालेंगे तो A two minus A one, दूसरे पद में से पहले पद को घटा देंगे, या फिर तीसरे पद में से दूसरे पद को घटा देंगे, या फिर अंतिम पद में से अंतिम पद से एक पद पहले वाला जो पद है उसको घटा देंगे, तो हमें क्या प्राप्त होगा? डी, सार्वंतर जिसे हम कहते हैं, डी प्राप्त होगा। यहां पर समांतर श्रेणी के ही कुछ उदाहरण दिए गए हैं। एक समांतर श्रेणी निरूपित करती है जहां ए, ये देखिए यहां पर एक समांतर श्रेणी है जिसमें ए पहला पद है, ए प्लस डी दूसरा पद है, ए प्लस टू डी तीसरा पद है, ए प्लस थ्री डी ये चौथा पद है। तो इसी तरह से अनंत पद हो सकते हैं एक समांतर श्रेणी के अंदर। और एक समांतर श्रेणी को निरूपित करती है जहां ए क्या है, यहाँ ए जो है, ए है पहला पद, ए बराबर है पहला पद है, डी बराबर है सार्व अंतर, डी क्या है? सार्व अंतर। तो ये क्या है? समांतर श्रेणी का व्यापक रूप है। ये समांतर श्रेणी का क्या है? व्यापक रूप है। इसे समांतर श्रेणी का व्यापक रूप कहते हैं। यहाँ पर दिया गया है परिमित और अपरिमित समांतर श्रेणी के बारे में। तो जिस समांतर श्रेणी में पदों की संख्या परिमित हो, सीमित हो, मतलब अंतिम पद हो, जिसमें अंतिम पद हो वो तो हो, होगी परिमित समांतर श्रेणी, और जिसमें अंतिम पद नहीं दिया गया हो और वो बढ़ती हुई है वह है अपरिमित। एपी में अंतिम पद नहीं होते, ठीक है। अपरिमित जो समांतर श्रेणी होती है उसमें अंतिम पद नहीं होते हैं। उसके बाद में हम एक समांतर श्रेणी का उदाहरण से जानेंगे। यहाँ पर यह समांतर श्रेणी है, यहाँ उदाहरण में ये समांतर श्रेणी दी गई है छह, नौ, बारह, पंद्रह, इसी तरह एपी है ये, ठीक है, एपी है। तो यहाँ पर प्रथम पद जिसको हम कहते हैं ए, प्रथम पद होगा छह, और सार्वंतर डी जो कैसे निकालते हैं, A two minus A one और A three minus A three minus A one, A three minus A two, ठीक है। तो ये कैसे निकालेंगे, A two minus A one, नौ माइनस छः, ए थ्री कितना है बारह माइनस नौ, तो दोनों का सार्वंतर कितना आ रहा है तीन आ रहा है, दोनों के मध्य अंतर, इन दोनों के मध्य अंतर तीन है, तो डी बराबर क्या आ जाएगा सार्वंतर तीन आ जाएगा। तो इस तरह से प्रथम पद और सार्वंतर इस तरह से हम निकाल लेते हैं। अगर इसमें अंतिम पद दिया गया होता तो वो अंतिम पद हो जाता। उदाहरण एक में यह है समांतर श्रेणी है, ठीक है, के लिए प्रथम पद ए और सार्वंतर डी लिखिए। प्रथम पद लिखना है एक तो और सार्वंतर लिखना है, तो प्रथम पद तो क्या होगा तीन बटे दो, ए बराबर तो क्या हो जाएगा, ए बराबर तो हो जाएगा तीन बटे दो, ये क्या है प्रथम पद, प्रथम पद। और डी क्या होगा, डी होगा A two minus A one या A three minus A two, इनमें से घटा लेंगे तो A two minus A one करेंगे तो एक बटे दो, एक बटे दो है A two minus A one minus तीन बटे दो, इनका जो लस आएगा वो आएगा दो, है ना। अब दो का भाग दो में एक बार एक को एक से गुणा करेंगे तो एक माइनस, यहाँ दो का भाग दो में एक बार और एक को तीन से गुणा करेंगे तो तीन, तो माइनस दो बटा दो, दो से दो विभाजित हो जाएंगे, ये प्लस में है ये माइनस में है, तो एक प्लस और माइनस माइनस का एक, तो डी सार्वंतर जो आया है वह आया है माइनस एक, तो प्रथम पद तो तीन बटा दो और डी बराबर सार्वंतर माइनस का एक आया है। तो इस तरह समांतर श्रेणी के प्रथम पद और सार्वंतर हम ज्ञात करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम समांतर श्रेणी की प्रश्नावलियों को हल करेंगे। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए aarybhatta Pathshala को।